आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में। आपके लिए लेके आए हैं Dixon Technology का फंडामेंटल एंड टेक्निकल एनालिसिस। बहुत अच्छा बाउंस किया है, क्या यहां पर खरीदने की राय बननी चाहिए? जी हां, बिल्कुल खरीदने बननी चाहिए। तीन महत्वपूर्ण खबरें हैं आपके लिए Dixon Technology की, आइए चलकर विश्लेषण करेंगे और बताएंगे कि क्या है राइट लेवल्स इसको बाय करने के लिए टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से। सबसे पहले देखिए दोस्तों, ऑलमोस्ट सारे मेजर सिटीज में लॉकडाउन जैसी सिचुएशन है, या तो नाइट कर्फ्यू है या फिर आपको वीकेंड पर कर्फ्यू लगा हुआ है। तो केसेस बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं और ऑक्सीजन की जो डिमांड है वो काफी तेजी से बढ़ रही है। इसके चलते हुए यहां पर जो टेक्नोलॉजी स्पेसिफिक कंपनीज हैं उनमें भी थोड़ा सा एक उछाल आने की उम्मीद है, पर्टिकुलरली Dixon Technology. तो यहां पर बाइंग लेवल बन रही है जो कि बहुत अच्छी है। इन्होंने जॉइंट पार्टनरशिप का अनाउंसमेंट किया है। जॉइंट पार्टनरशिप किसके साथ? भारती एयरटेल के साथ में। यहां पर consumer durable गुड्स बनाए जाएंगे Dixon Technology के द्वारा Bharti एंटरप्राइज के साथ में मिलकर। दोनों ने joint venture का पैक्ट साइन किया है और ये production-linked incentive PLI के साथ में यहां पर इसको आगे बढ़ाएंगे। अब गवर्नमेंट की PLI स्कीम है जिसके चलते हुए दोनों कंपनीज को फायदा मिलेगा अगर ये इस तरह से करते हैं। और इसमें बनेंगे क्या? आपके set top box, router, modem, internet of things devices, और ये फोन भी बहुत ल-, बड़े लेवल पर बना सकते हैं। जिस तरह से आपको शायद पता हो, जियो आईटेल के साथ टाई अप कर रहा है और फोन बना रहा है। ये ही प्रक्रिया जो ट्रेडिंग सर्कल की न्यूज है उसके अकॉर्डिंगली भारती एयरटेल भी अब यहां पर प्रीपेड सर्विस के साथ में आपको फोन्स प्रोवाइड करेगा। तो भारती एयरटेल कैसे करेगा? देखिए, जैसे बाहर के देशों में होता है, आप अपना मंथली सब्सक्रिप्शन प्लान लीजिए। फॉर एग्जांपल, अगर आप यूएस में हैं तो आपको पैंतीस डॉलर के इफेक्टिवली एक प्लान मिलेगा जिसमें आपको आपकी चॉइस का फोन चूज कर सकते हैं, लिस्ट ऑफ द चॉइसेस। इसी तरह से भारती एयरटेल भी अब यही प्लान करने की कोशिश कर रहा है। पोस्टपेड प्लान में एंट्री करने के लिए उनको एक पार्टनर चाहिए जो कि Dixon Technology उनको बना के काम कर रहा है। कोविड के चलते हुए अगर कोई चीज में इंप्रूवमेंट हुआ है तो दो सेक्टर हैं, एक तो IT sector और आपका एक telecom sector जो इंटरनेट ऑफ थिंग्स से रिलेटेड है। इसीलिए Dixon Technology का स्टॉक इतना तेजी से बढ़ रहा है और आगे इसके क्यू फोर के डाटा आने की बहुत अच्छी इंप्रूवमेंट अपॉर्चुनिटी है। लॉन्ग टर्म के लिए ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है यहां पर स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में खरीद के रखने के लिए। चैनल का फाइव फाइव रूल हमेशा ध्यान रखना, आपकी वेल्थ को प्रोडक्शन के काम आएगा। दूसरी खबर, आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने Dixon Technology को चार हजार दो सौ चालीस रुपए के टारगेट के साथ शॉर्ट टर्म का बाय सिग्नल जनरेट किया है, जो कि हमारे हिसाब से एक रीजनेबल एक्सपेक्टेशन है। यहां पर आपको अपने पोर्टफोलियो में जरूर होना चाहिए। फ्यूचर आउटलुक इस कंपनी का बहुत धांसू है, आपको ये अपने पोर्टफोलियो में जरूर रखना चाहिए। हमारा व्यू बहुत बुलिश है इसमें। अब देखते हैं सपोर्ट कहां पर है इसका इस कंपनी के लिए। उससे पहले अगर हम बताएं, जो इनके प्रमोटर हैं उनके पास में करीब सोलह परसेंट की होल्डिंग है यहां पर इंडिविजुअल शेयर्स के साथ में देखा जाए तो। तो पब्लिक के पास में करीब पचास परसेंट के आसपास होल्डिंग, इंस्टीट्यूशन के पास थर्टी थ्री, थर्टी सिक्स परसेंट के आसपास। तो इस तरह से प्रमोटर के इंडिविजुअल मेंबर्स ने भी इसमें काफी अच्छी होल्डिंग बना के रखी हुई है।
अगर हम सेंसेक्स की बात करें तो सेंसेक्स ने कल एक परफेक्ट डॉजी कैंडल बनाई है। डॉजी कैंडल का मतलब कि सेंसेक्स डिसाइड नहीं कर पा रहा है कि यहां से ऊपर जाएगा कि नीचे बनाएगा। बॉडी बहुत छोटी है, ऊपर की विक्स है, नीचे की विक्स है, तो इसके चलते हुए मार्केट अभी अनडिसिसिव मूड में है। काफी अच्छा करेक्शन हो चुका है, इक्यावन सौ पचास के लेवल से गिरकर सैंतालीस सौ पचास का लेवल आ चुका है। और प्राइमरी रीजन आपको शायद पता भी हो, कोविड के चलते हुए जो केसेस बढ़ते जा रहे हैं उसकी वजह से मार्केट थोड़ा सा नर्वस हो रहा है। यहां पर अगर हम देखें तो इन्होंने Dixon Technology ने भी पिछले कई दिनों से एक अच्छा मूवमेंट किया, पर दो दिनों से एक छोटा सा करेक्शन दिखा रहा है, जो कि मोमेंटम जो करेक्शन है वो कम है। तो इसलिए जो पैंतीस सौ रुपए के भाव से जो इसने चढ़कर शुरू किया था थर्टी नाइन हंड्रेड तक पहुंच गया था, ये अब अच्छे लेवल पर यहां पर कंसोलिडेशन हो रहा है और आपको बाइंग लेवल खरीद लेना चाहिए। यहां पर अगर एक लास्ट पैरामीटर आपको दिखाएं टेक्निकल बेसिस पर, तो बुलिंजर बैंड के बेसिस पर अगर आप देखें तो ये आप क्यूमुलेटिव कर सकते हैं, यहां पर अक्यूमुलेट कर सकते हैं तीन हजार आठ सौ से लेकर तीन हजार सात सौ की रेंज में। तो सौ रुपए की रेंज है जहां पर उम्मीद है आपको आपका पोर्टफोलियो साइज इंप्रूव हो सकता है। As per our system this is a very good recommendation buy, और ये आपको लॉन्ग टर्म में बढ़िया ग्रोथ देगा as per technical understanding. Please consult your financial advisor before investing and trading. और डिमांड और सप्लाई के खेल में अब यहां पर लग रहा है कि इसकी डिमांड बहुत तेजी से बढ़ेगी, आगे आने वाले समय में इसमें ग्रोथ काफी तेजी से ऊपर होके जाएगी। यहां से आउटलुक हमारे हिसाब से बहुत बढ़िया है, और अगर आप इसका ढाई साल तक होल्ड कर सकते हैं तो दस हजार रुपए का इसका टारगेट रहेगा। आप बाय कीजिए, होल्ड कीजिए। और देखिए दोस्तों, हमारा स्कोर कार्ड बहुत सिंपल होता है। One of our members who have joined us as a paid member, उनका पोर्टफोलियो साइज ढाई लाख रुपए से बढ़कर तीन लाख अस्सी हजार रुपए हो गया है। महज डेढ़ महीने में पचास परसेंट का रिटर्न मिलना काफी काबिल तारीफ होना चाहिए। जरा कमेंट बताइएगा इस तरह का रिटर्न अगर आपको चाहिए तो हमारे साथ फ्री वेबिनार ज्वाइन कर सकते हैं, और आप चाहें तो हमारे साथ वर्कशॉप मई में जो स्केड्यूल की गई है उसके लिए नौ सौ रुपए की एडमिन फीस है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपके लिए चार वीडियो प्रस्तुत है, दस हजार रुपए की फीस, मंथली सर्विस चाहे ज्वाइन कीजिए। जय हिंद, जय भारत।